So good morning everyone, welcome back to my channel. मैं हूं आपकी अपनी Shivangi Thawait। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं सेम आप लोगों के पास एक beginners wedding guest makeup look share करने वाली हूँ, क्योंकि अभी फरवरी, मार्च, अप्रैल में बहुत सारी शादियां होने वाली है एंड वेडिंग सीजन के लिए काफ़ी अच्छा सा मेकअप लुक है। तो मैं स्टेप बाय स्टेप आप लोगों के पास इसका ट्यूटोरियल दूंगी। सो, अगर पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा चैनल को। एंड चलिए चलते हैं हमारे वीडियो की तरफ। एंड ये देख सकते हो कुछ मैरून कलर का इस तरीके का मैंने कुर्ती पहना हुआ है जो कि बहुत ही ज़्यादा Beautiful है। एंड साथ ही साथ इसके इससे पहले ना मैंने अपना फेस भी अच्छी तरीके से प्रिपेयर कर लिया था मेकअप के लिए। तो सबसे पहला वाला जो रहता है हमारा यूज़ करने के लिए वो रहता है हमारा प्राइमर। फर्स्ट स्टेप प्राइमर का रहता है। प्राइमर हम लोगों को लेना है। मैं यहाँ पर स्विस ब्यूटी का पर्ल ब्यूटी प्राइमर ले रही हूँ जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, हाईलाइटेड करता है, टिंट है इसमें हल्का हल्का, एंड साथ ही साथ आप लोगों के फेस को मेकअप से प्रोटेक्ट करता है, पोर्स को मिनिमाइज करता है। एंड कुछ इस तरीके से डॉट डॉट मोशन में मैं इसे अप्लाई करूंगी। बहुत ही ज़्यादा अच्छा टिंटेड सा ग्लो आप लोगों को प्रोवाइड करता है। मुझे तो काफ़ी ज़्यादा पसंद है ये वाला प्राइमर। एंड अगर आप लोगों को एक ग्लॉसी सा बेस चाहिए ना तो आप लोग इसे ज़रूर यूज़ करिएगा, काफ़ी ज़्यादा अच्छा है ये वाला प्राइमर। एंड टू हंड्रेड रुपीज़ में आप लोगों को आसानी से मिल जाएगा अमेजोन, फ्लिपकार्ट, पर्पल, नायका सभी में। एंड कुछ इस तरीके से मैंने पूरा अपना प्राइमर को ब्लेंड कर लिया है, ये आप लोग देख सकते हो अच्छे तरीके से मैंने ब्लेंड कर लिया हुआ है। बहुत ही अच्छा साइन आ रहा है फेस में। एंड ये आप लोग देख ही सकते हो यार, क्या गजब का साइन आ गया है फेस में मेरे, मुझे काफ़ी पसंद आया। उसके बाद मैं आपस यूज़ करूंगी जस्ट टू मिनट बाद में हम लोगों को यूज़ कर रहा है थोड़ा लैक्मे का nine to five primer plus matte foundation. इसमें अलग से प्राइमर मिला होता है। प्राइमर अगर आप लोग यूज़ भी नहीं किए रहोगे ना तो भी आप लोग इसे फाउंडेशन को डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हो। एंड बिल्कुल भी फेस को हार्श नहीं पहुंचाता है, काफ़ी ज़्यादा अच्छा लाइट वेट है एंड फुल कवरेज है। एंड काफ़ी ज़्यादा अच्छे से ब्लेंड मैं यहाँ पास कर रही हूँ। डैम ब्यूटी ब्लेंडर लेना है, सूखा ब्यूटी ब्लेंडर बिल्कुल भी नहीं लेना है, इससे आप लोगों का मेकअप ना कैकी हो जाएगा, इसलिए थोड़ा गीला कर लीजिए अपने ब्यूटी ब्लेंडर को, उसके बाद यूज़ करिएगा। एंड ये देख सकते हो प्रोसेस मैंने थोड़ा हाई कर दिया है, अच्छे तरीके से आप लोगों को समझ आएगा आ जाएगा कि ये कितना अच्छे से आप लोगों को हाई कवरेज प्रोवाइड करता है। एंड ये आप लोग देख सकते हो कुछ इस तरीके से मैंने पूरा अपना फाउंडेशन को ब्लेंड कर लिया है। काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है मुझे ये वाला फाउंडेशन। एंड लाइट वेट है, वाटर प्रूफ भी है, साथ ही साथ अच्छे तरीके से फोरहेड के पास भी मैं अप्लाई कर लूंगी, ये आप लोग देख सकते हो। नेक में भी मैंने फाउंडेशन लगाया हुआ था ना, उसको भी मैं अच्छे तरीके से ब्लेंड कर लूंगी, इससे हल्का हल्का ब्लेंड कर लेती हूँ मैं इसे, तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिखेगा, कलर मिसमैच नहीं होगा। एंड उसके बाद मैं यहाँ पास यूज़ कर रही हूँ एन वाई बे का कंसीलर, जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, हाई कवरेज है, वाटरप्रूफ है। एंड साथ ही साथ ना आप लोगों के डार्क स्पॉट्स पिगमेंटेशन को ये हाइड कर देता है। एंड ये कुछ इस तरीके से मैं इसे अप्लाई कर रही हूँ पूरा अपने इनर कॉर्नर आउटर कॉर्नर पर। एंड उसके बाद मैं अच्छी तरीके से इसे ब्लेंड करूँगी सेम प्रोसेस में। एंड ये आप लोग देख सकते हो कुछ इस तरीके से। उसके बाद आप लोगों को इनर कॉर्नर पे अच्छी तरीके से इसे ब्लेंड करना है, डार्क सर्कल एरिया पर भी अच्छी तरीके से इसे ब्लेंड करना है डैप डैप मोशन में। एंड साथ ही साथ आप लोगों के नोज़ टिप पर भी इसे अच्छी तरीके से ब्लेंड करना है ताकि एक हाईलाइटेड सा ग्लो प्रोवाइड हो आप लोगों को। एंड एक फ्लॉलेस सा बेस बनाने के लिए ना कुछ इस तरीके का आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप मेकअप करना रहता है। एंड ये देख सकते हो पूरा फोरहेड पर भी मैं same same dab dab motion में इसे ब्लेंड करूंगी। आप लोगों को ड्रैग नहीं करना है, जिससे आप लोगों का फाउंडेशन है और वो कंसीलर है ना वो उसकी जगह से हट जाएगा, इसलिए डैप डैप मोशन में करिएगा। उसके बाद मैं एक लूज पाउडर लूंगी, कोई सा भी आप लोग लूज पाउडर ले सकते हो। लाइक मैं अभी लैक्मे नाइन टू फाइव का ले रही हूँ लूज पाउडर, जो कि आप लोगों का सेवन टू हंड्रेड रुपीज़ में मिल जाएगा। एंड ये कुछ इस तरीके से आप लोगों के लाइटर कॉर्नर पर भी मैं इसे अप्लाई कर रही हूँ, ऊपर कॉर्नर पर भी अप्लाई कर रही हूँ। लाइटर कॉर्नर हम लोग यहाँ पर बोलते हैं नीचे अंडर आई एरिया पर, आ, क्योंकि यहाँ पर हम लोगों को डार्क सर्कल को हाइड करना रहता है। नहीं बन गई मैं भूतनी। एंड यहाँ से हो गया है पूरा मेरा लूज पाउडर कंप्लीट। बेकिंग हम लोगों को करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उसके बाद मैं ना सभी जो एक्सेस पाउडर्स होते हैं ना उसको मैं रिमूव कर लूँगी। एंड ये कुछ देख सकते हो फ्लफी ब्रश से मैंने इसे रिमूव कर दिया है, काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। एंड uh, ये देख सकते हो भाई साहब, मज़ा आ गया आज तो मेकअप करने में। एंड साथ ही साथ मैं अच्छे से अंडर आई पर भी ब्लेंड करूँगी ताकि जो हमारा कंसीलर है वो भी अच्छी तरीके से बेस सही हो जाए उसका भी। एंड ये देख सकते हो बहुत ही अच्छा सा लाइट सा हमारा एक फ्लॉलेस बेस तैयार हो गया है, बहुत ही Beautiful लगेगा मेकअप। एंड उसके बाद ना मैं यहाँ पर लूँगी अपना आई शेडो पैलेट, इसमें से एक ब्राउन कलर लेकर के मैं यहाँ पर अप्लाई करूँगी अपने आईब्रो पर। एंड आईब्रो को मैं अच्छी तरीके से इन्हेंस कर लूँगी। लाइक आप लोग देख सकते हो नेचुरल आप लोगों का दिखना चाहिए, बिल्कुल भी फेक नहीं दिखना चाहिए। एंड आईब्रो को आप लोग धीरे धीरे इन्हेंस करिए, इससे क्या होगा एक नेचुरली सा एक आप लोगों का आईब्रो बन जाता है। एंड ना इसके बाद ना मैं ब्रश भी लूँगी एंड ब्रश से अच्छी तरीके से आईब्रो को ब्लेंड कर लूँगी। एंड ये है ब्रश, देख सकते हो आईब्रो ब्रश बोलते हैं इसे। एंड कुछ इस तरीके से ना मैं अच्छी तरीके से ब्लेंड कर लूँगी, एक नेचुरल सा लुक दे दूँगी अपने आईब्रो को ताकि ये आर्टिफिशियल ना दिखे। एंड बस यहाँ से हो गया है पूरा आईब्रो डन हमारा। एंड ये आप लोग देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा Beautiful लग रहा है हमारा आईब्रो, पूरा नेचुरल लग रहा है। उसके बाद मैं यहाँ पर लूँगी वाइन कलर का एक आई शैडो कलर, जो कि काफ़ी ज़्यादा पिगमेंटेशन है, आप लोग देख सकते हो उसमें। एंड साथ ही साथ ही मेरे कलर कॉम्बिनेशन से मेरे ड्रेस से मैच भी हो रहा है। सो मैं कुछ इस तरीके का डार्क टाइप का एक मेकअप लुक करने वाली हूँ जो कि मेरे आउटफिट पर मैच हो जाए। एंड इसे ना अच्छी तरीके से इनर कॉर्नर से आउटर कॉर्नर, आउटर कॉर्नर से इनर कॉर्नर अच्छे तरीके से ब्लेंड करना है। ये आप लोग देख सकते हो कॉर्नर पर अप्लाई करूंगी, उसके बाद मैं सीधा इसे क्रीज लाइन पर अच्छी तरीके से ब्लेंड करते जाऊंगी। आप लोग देखना अभी ये देख सकते हो पूरा अच्छी तरीके से ब्लेंड करते जाऊंगी, इनर कॉर्नर पर लेकर के जाऊंगी, फिर उसके बाद आउटर कॉर्नर पर लेकर के आऊंगी। इसलिए ना अच्छी तरीके से आप लोगों को कुछ इस तरीके से ब्लेंड करना है। मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है आई मेकअप करना। एंड उसके बाद ना मैं यहाँ पर लूँगी एक गोल्डन कलर का शिमर, जो कि शिमर हम लोगों को अप्लाई ज़रूर करना चाहिए। अगर आप लोग वेडिंग के लिए तैयार हो रहे हो ना तो हल्का सा टिंटेड के लिए ना आप लोगों को अपने आईज मेकअप पर अच्छे तरीके से सीना अप्लाई कर लेना चाहिए, क्योंकि मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद है एंड आप लोगों को आसानी से मिल जाएगा। एंड ये देख सकते हो कुछ हो गया अप्लाई। एंड उसके बाद मैं आईलाइनर लगाऊंगी, जो कि एक हल्का सा आईलाइनर मैं लगाऊंगी, विंग आईलाइनर। आ, बिल्कुल भी ज़्यादा लंबा नहीं लगाना है, लंबा लगाओगे अजीब दिखेगा, इससे अच्छा थोड़ा छोटा लगाओ एंड विंग लगाओ, वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है एंड थोड़ा शादी वाली वाइब आ जाती है इसमें। एंड ये देख सकते हो एक साइड का मेरा कंप्लीट हो गया है, अब मैं करूँगी सेकंड साइड का। तो आप लोगों को ना इनर कॉर्नर से अप्लाई करते हुए सीधा आउटर कॉर्नर की तरफ जाना है, एक लंबा सा लाइन बस खींचना और उसे फिल कर देना है। आप लोग चाहोगे तो आंख बंद करके भी लगा सकते हो, एक आंख बंद और एक आंख खुला। मैं आप लोगों को ट्यूटोरियल फुल दे दूंगी, मैं भूल जाती हूँ एंड बहुत लोगों का मैसेज भी आता है लाइक, तो उसलिए एंड मैं ट्यूटोरियल ज़रूर शेयर करूँगी आप लोगों के पास में। एंड ये हो गया मेरा आईलाइनर डन। उसके बाद मैं अप्लाई करूँगी यहाँ पर स्विस ब्यूटी का मस्कारा, जो कि काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग है, बहुत ही ज़्यादा वॉल्यूम देता है हमारे आई लैशेस को। एंड बिल्कुल भी अगर आप लोगों को फेक आई लैशेस लगाना पसंद नहीं है तो आप लोग कुछ इस तरीके का मस्कारा लगा सकते हो, मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद है। एंड अंडर टू हंड्रेड रुपीज़ में आप लोगों को आसानी से मिल जाएगा। एंड uh, बहुत ही अच्छा लगता है मुझे ये वाला मस्कारा। एंड मैं इसे ना ऊपर में ऊपर आके आई लैशेस पर भी अप्लाई करूँगी एंड नीचे के आई लैशेस पर भी मैं इसे अप्लाई कर लूँगी। एंड ये आप लोग देख सकते हो कुछ इस तरीके से मैंने कर लिया अप्लाई। उसके बाद मैं यहाँ पर लगाऊंगी अपना ब्लश। ब्लश अप्लाई करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इसे एक नेचुरल सा ग्लो आप लोगों को मिल जाता है। एंड ये आप लोग देख सकते हो नेचुरल सा ग्लो के लिए मैं यहाँ पर ब्लश अप्लाई कर रही हूँ। एंड काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, पिगमेंटेशन काफ़ी ज़्यादा अच्छा है इसकी। एन वाई बे का है जो मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। एंड ये आप लोग देख सकते हो, इसे ना मैं अपने नोज टिप पर भी इसे अप्लाई करूंगी, लाइक नोज टिप पर भी आप लोगों को एक नेचुरल सा ग्लो लाने के लिए। उसके बाद मैं एक red colour, red maroon colour का एक लिपस्टिक अप्लाई करूंगी ताकि एक शादी वाला वाइब आ जाए। एंड ये कुछ इस तरीके से मैंने अपने पूरा लिप्स को मैच कर लिया है। एंड उसके बाद का जो मेकअप है ना वो यहाँ पर हमारा डन हो जाएगा। एंड ये रहा मेरा फुल Makeup Tutorial. होप आप लोगों को पसंद आया होगा। एंड अगर पसंद आएगा तो please do subscribe my channel and साथ ही साथ बेल आइकन को भी हिट कर दीजिएगा। बहुत ही सिंपल इजी है एंड बहुत सारे ऐसे वीडियोस आते रहते हैं, तो please do do subscribe my channel and साथ ही साथ बेल आइकन को भी हिट कर दीजिएगा। बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।